अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम Fahad Baloch है और आज इस मसले पे मैंने जो है वो कंटेंट बनाया कि जब हमारे पास एक केस आया था एओ क्लिनिक में जो है वो फराज फ़हीम का इंतकाल हुआ था उनकी negligence से, तो एक और ऐसा ही सेम वाक़या जो है ना वो Kuttiyana Memon Hospital में हमारे कोर्ट क्लर्क के साथ पेश आया था। उज़ैर असदुल्ला, बाईस साल उज़ैर असदुल्ला जो है वो अपना एनल फिशर का जो है वो एक इलाज कराने के लिए वहाँ गया था और वहाँ उसके साथ क्या हुआ कि एनेस्थीसिया देने से पहले ही जो है वो आ, उसके कोई ड्रिप्स वगैरह ये लगा रहे थे, कुछ लगा रहे थे, जिसकी वजह से जो है वो उसकी तबीयत बिगड़ गई और पहले वो उसका दिल बंद हुआ, फिर उसके बाद उसको सीपीआर दिया बीस मिनट बीस मिनट सीपीआर देने के बाद जब उसका दिल चलना शुरू हुआ तो उसका दिमाग बंद हो चुका था। फिर उसको वहाँ से साउथ सिटी हॉस्पिटल ले जाया गया जहाँ उसका इलाज हुआ, वेंटिलेटर पे रहा वो, लेकिन दिल तो उसका चला दिया था वहाँ पे, लेकिन मसला ये है कि वो जाबिर नहीं हो सका, इंतकाल कर गया वो। और ये भी Kuttiyana Memon Hospital की कोई negligence थी, तो उस पर हमने उनको legal notice इशू कर दिया है। हम क्योंकि जिनका वो कोर्ट क्लर्क था वो मेरे करीबी दोस्त हैं बहुत अच्छे, जिन्होंने जो है वो उसको legal notice दिया है कि जो है इस मामले पे आप एक्शन लिया जाएगा, तो वो भी कंप्लेन फाइल करेंगे इस मैटर की। और हम तो एओ क्लिनिक के ख़िलाफ़ जो है वो कंप्लेन फ़ाइल कर ही रहे हैं सिंध हेल्थ केयर कमीशन में। तो मेरा कहना यह है कि अस्पतालों में अगर आपके पास स्टाफ में कोई प्रॉब्लम है, एक्सपर्ट नहीं है, ट्रेनिंग नहीं है, तो कम से कम अस्पतालों को ये तो चाहिए कि वो इस चीज़ को जो है वो इस काबिल बनाएं कि लोग अपना इलाज कराने के लिए आएँ तो कम से कम पैसे दे के मौत तो ना ख़रीदें। अगर इनइफ़ेक्टिव स्टाफ है, ट्रेंड नहीं है पूरी तरह प्रॉपरली, और ज़्यादातर जो मैं केसेस आजकल देख रहा हूँ अस्पतालों से जो आ रहे हैं वो एनेस्थीसिया के आ रहे हैं कि ओवरडोज हो जाता है एनेस्थीसिया का। एनेस्थीसियोलॉजिस्ट जो हैं अगर आपके पास बिल्कुल सही नहीं है तो भी ये मसला होता है। तो कम से कम इसमें जो है वो अस्पतालों को चाहिए कि वो प्रॉपर चेक एंड बैलेंस रखे, क्योंकि देखें जाने वाला तो चला जाता है, पीछे छोड़ जाता है अपना पूरा ख़ानदान, और वो ख़ानदान उस पर दारोमदार कर रहा होता है कि वो मेहनत करेगा, कुछ बनेगा, कुछ करेगा घर के लिए। लेकिन हमारे मुल्क में जो है ना वो ये रविश आ गई है अब कि हम इतने बेहिस हो गए हैं कि ऐसा कोई वाक़या भी पेश आ जाता है तो हम लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा, क्योंकि हम कहते हैं कि क्या करें कोई मर गया तो। लेकिन अस्पतालों को चाहिए कि वो कम से कम जहाँ सर्जरी की नीड नहीं है वहाँ ये बोलें कि सर्जरी की नीड नहीं है, आप किसी और चीज़ पर जाएं, और जहाँ सर्जरी की नीड है वहाँ उसको प्रॉपरली जो है कंडक्ट किया जाए। तो मेरा सिर्फ इतना कहना है कि सिंध हेल्थ केयर कमीशन जो कि किस वजह से सो रहा है, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि किसी और वजह से सो रहा है, लेकिन उसका एक काम है कि वो जाग जाए। उसका, उसको चाहिए कि वो अपने सारे मामलात बिल्कुल सही करे, प्रॉपर करे, अस्पतालों का चेक एंड बैलेंस करे, और अगर नहीं कर सकता तो बता दे लोगों को कि भाई मैं कर ही नहीं सकता हूँ। अगर नहीं कर सकेगा तो लोग जो हैं फिर कम से कम सिंध हेल्थ केयर कमीशन में जाके अपना टाइम तो ज़ाया नहीं करेंगे ना। एक इदारा बना हुआ है और उसने अगर ऐसे ही करना है पूरे शहर में, हज़ारों वाक़यात होते हैं पूरे पाकिस्तान में, तो हम कोई ख़ास ख्वाह एक्शन नहीं देखते, क्योंकि हर कोई अपने आप को बचा रहा होता है, हर कोई लूप होल्स ढूंढ रहा होता है कानून के इसके उसके। तो सिंध हेल्थ केयर कमीशन को हम कंप्लेन तो दर्ज कर देंगे, मुझे उम्मीद है, मैं इस उम्मीद के साथ ये कंटेंट बना रहा हूँ और ये कह रहा हूँ कि वो एक्शन ले लें। अगर मजबूरन हमें रोड पे बैठना पड़ा तो मैं ज़ाती हैसियत में आपको ये बात कह रहा हूँ कि अगर रोड पे बैठना पड़ा तो मैं रोड से तब तक नहीं उठूँगा जब तक वहाँ से रिपोर्ट नहीं मिल जाती। चाहे धरना हो, भूख हड़ताल हो, आग लगे, कोई मरे, आप डंडे चला के देख लें, आप एफ आई आर काट के देख लें, आप कुछ भी करके देख लें। मैंने अब तक जहाँ पे भी प्रोटेस्ट किया है वहाँ मैं अपनी मर्ज़ी से आया हूँ और अपनी मर्ज़ी से गया हूँ। रियासत अपना एक पार्ट प्ले करे, वरना फिर प्रोटेस्ट के लिए तैयार हो जाए, और फिर वो ऐसा प्रोटेस्ट होगा या तो फिर आप हमें मार दीजिएगा या हम अपना एक्शन करवा के आपसे देख लेंगे। और जहाँ तक बात यह है कि बहुत बड़े बड़े लोग होंगे, बहुत बड़े बड़े नाम होंगे, कराची में बहुत बड़े बड़े लोगों का स्टेक होगा, जिनके अस्पताल होंगे, तो वो अपनी पूरी ताकत लगा के देख लें। मैं आज तक जिस केस में पड़ा हूँ वहाँ मैं कभी पीछे नहीं हटा खुद, और फैमिलीज़ कॉम्प्रोमाइज़ कर लें वो एक अलग बात है, मैं कभी खुद पीछे नहीं हटा और मैं यहाँ पे भी पीछे नहीं हटूँगा। अस्पताल आप चलाएं, आप लोगों को ज़िंदगियाँ दें, खुशियाँ दें, लोगों को बर्बाद ना करें। और सिंध हेल्थ केयर कमीशन उस पर चेक एंड बैलेंस करे जो उसका काम है। अगर वो अपना काम नहीं कर सकता तो फिर वो हमें बता दे, हम अपना इलाज कराना यहाँ छोड़ देंगे या हम सिंध हेल्थ केयर कमीशन में कंप्लेन करना छोड़ देंगे और फिर हम खुद ही उसका कोई हल निकालेंगे, जिस तरह निकालते हैं लोग अपना हल, पावर प्रेशर और दूसरे ताल्लुकात से। तो बस आज यही कहना था कि अल्लाह पाक हम सबको हिफ्ज़ अमान में रखे। और मैं काफ़ी दिन से इस चीज़ को लेके डिप्रेस भी हूँ काफ़ी, क्योंकि ये मामला जो है वो इस तरह हल होते हुए मुझे नज़र नहीं आ रहा। लेकिन अगर ये हल हो जाता है तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि हमारे लिए दुआ करें और अपना ख्याल रखें। थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाह।